नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK agriculture में। अगर आप लहसुन की खेती करते हो तो आज की इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसी दवाओं के बारे में, कुछ ऐसे खाद के बारे में जो 10 दिनों में ही आपके लहसुन के कंद को डबल साइज़ का कर देंगे, यानी कि उसको काफ़ी बड़ा कर देंगे। तो इस वीडियो को आप लगातार पूरा देखना ताकि जानकारी अच्छे से आपको समझ में आए। उससे पहले अगर चैनल पर नहीं आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस करना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके अलावा इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें किसान भाइयों और अधिक से अधिक शेयर भी करें। किसान भाइयों, हम लहसुन की खेती अगर करते हैं तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट हमको तभी होता है जब हमारे लहसुन का कंद बड़ा होता है। जब लहसुन का कंद बड़ा होता है, वजनदार होता है, चमकदार होता है, मजबूत होता है तो मंडी के अंदर सबसे ऊंचे भाव में जाता है और जो छोटे कंद का लहसुन होता है वो नीचे भाव में रहता है। तो यहाँ पर अगर हम थोड़ा बहुत खर्चा करके अपनी फसल में लहसुन का कंद अगर बड़ा कर लेते हैं तो इससे हमको काफ़ी ज़्यादा मुनाफा मिलता है, क्योंकि लहसुन जब बड़ा होगा तो मंडी भाव भी अधिक होगा, अधिक बोरियाँ भरेगी, अधिक वजन भी निकलेगा, तो सभी तरफ से उसमें फ़ायदा मिलता है। तो यहाँ पर कुछ दवाओं के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ खाद के बारे में बताने वाला हूँ जिनका उपयोग आपको करना है, लेकिन कब करना है उसे जानने के लिए आप इस वीडियो को लगातार देखते रहिए। देखिए किसान भाइयों, सबसे पहले तो आपने लिवोसिन, चमत्कार वगैरह का नाम सुना ही होगा, जो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आते हैं। इनको फसल पर जब हम डालते हैं तो फसल में ऊपर की तरफ जो पोषक तत्व आ रहे हैं फसल की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, वो रुक जाते हैं। यानी कि आप ये कह सकते हो कि फसल की ग्रोथ रुक जाती है। उससे होता क्या है कि जड़ों के द्वारा जो भी पोषक तत्व भेजा जा रहा है वो लहसुन के कंद, जहाँ पर कंद बन रहा है वहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, जिससे कि कंद फूलने लगता है और कंद बड़ा होने लगता है। तो इनका उपयोग भी आपको करना है, क्योंकि इनसे जो किसान भाई इनका उपयोग कर रहे हैं उनका यही ओपिनियन है, उनका कहना है कि इससे हमारी फसल पर हमको फ़ायदा मिलता है। तो जो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, लिवोसिन हो गया, चमत्कार हो गया, इनका उपयोग आपको करना है सात आठ पत्ती का जब हमारा लहसुन हो जाता है और जब हमारी फसल तीन महीने से ज़्यादा की हो जाती है और उसमें दस बीस परसेंट पच्चीस परसेंट कंद बन जाता है, उस टाइम पर आप इनका उपयोग करें। इनका उपयोग करने से फिर एकदम से आपके कंद का विकास होगा। और इसके अलावा एक काम और आपको यहाँ पर करना पड़ेगा, और वो यह है कि लहसुन को बड़ा करने से ही कुछ नहीं होगा, क्योंकि उसको चमक भी देनी है, उसका वजन भी बढ़ाना है, उसको मजबूती भी देनी है, ताकि आप दो तीन महीना उसको घर पर रोक कर रखो, चार महीना छः महीना, तो वो रुक जाए, उसमें वज़न में कमी ना पड़े, उसमें सड़न ना आए। तो इसके लिए आपको काम में लेना होगा पोटास। अब देखो पोटास कौन सा काम में लेना है, यहाँ पर आपको कोई बारह बत्तीस सोलह नहीं डालना है, यहाँ पर आपको एन पी के भी नहीं डालना है। एन पी के से कहने का, एन पी के मतलब एम ओ पी जो आता है ना, म्यूरेट ऑफ पोटास, वो भी नहीं डालना है। तो यहाँ पर आपको डालना यह है कि एन पी के का जो जीरो जीरो पचास आता है, यह वाटर सोल्यूबल आता है, तो इसका उपयोग आपको करना है। इसका उपयोग करने से ये होगा किसान भाइयों की पोटास आपकी फसल को मिलेगा। और पोटास के बहुत सारे लाभ होते हैं, जैसा मैंने वीडियो में आगे बताया ना, वज़न बढ़ाना, चमक बढ़ाना, क्वालिटी बढ़ाना और लंबे समय तक टिकाऊ बनाना तो ये सब काम पोटास करता है। तो अगर आप स्प्रे करना चाहते हो तो 800 ग्राम एन पी के ज़ीरो ज़ीरो पचास को प्रति एकड़ पर स्प्रे करना है डेढ़ सौ लीटर पानी में। और अगर आप उसको पानी में घोल बनाकर टंकी के द्वारा पानी के साथ में ज़मीन में देना चाहते हो तो लगभग चार kilo N P K zero zero पचास को आपको लेना है। उसको एक टंकी में घोल तैयार करना है, वाटर सोल्यूबल है, घुल जाएगा। और फिर जहाँ से पानी जा रहा है आपका धोरे से, वहाँ पर आपको उस टंकी को रख के थोड़ा सा उसको चालू कर देना है ताकि वो समान मात्रा में पानी के साथ ज़मीन में पहुँच जाए हर पौधे तक। तो यहाँ पर आपने जैसा मैंने बताया कि स्प्रे कर रहे हो तो प्रति एकड़ 800 ग्राम काम में लेना है, और अगर ज़मीन से दे रहे हो तो चार किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको देना है। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसका जो उपयोग आपको करना है किसान भाइयों, वो करना है सेकंड लास्ट पानी में। मतलब आप अपनी लहसुन को जब लास्ट पानी लगाओगे और उससे पहले का जो पानी लगा रहे हो, यानी कि सेकंड लास्ट पानी, उस समय आपको ये एन पी के ज़ीरो ज़ीरो पचास देना है। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, आपके लहसुन का कंद एकदम से बड़ा बनेगा, मजबूत बनेगा। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो भी जानकारी आपको दी गई वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी।